नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है आज है 7 नवंबर दिन मंगलवार खब्रोक्यों बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर विधान सभा में आज पेश होगी जातिये गन्ना सर्वे रिपोर्ट मेगा फूड एविंट वर्ल्ड फूड एंडिया दोहजार तईस में बिहार को मिला प्रथम फुरुषकार बिहार में तीन दिन में दूसरी बार आया भुकम कई जिलों में हिली धर्ती डायल 112 सेवा के उपलब्धियों की ADG मुख्याने ने दी जानकाडी बांगलादेश और शुलंका के मैच में बना वर्ल्ड कप का सबसे बरा रिकॉड अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 वरी खबरों क्यों विस्तार से इंडियान ओवर्सीज बैंक में 66 इस्पेसलिस्ट ओफिसर के पदों पर भरती इंडियान ओवर्सीज बैंक के द्वारा इस्पेसलिस्ट ओफिसर के 66 पदों पर भरती निकाली गई है ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आविदन करना चाहते हैं वो बैंक की आधिकारिक वेफसाइट iob.in पर जाकर ओनलाइन तरीके से आविदन कर सकते हैं बता दी के आविदन करने की अंतिम तारिक 19 नमबर 2023 तक निरधारित की गई है इसके लिए अगर सेचनिक युग गिता की बात करें तो इंडियान ओवर्सीज बैंक स्पेसलिस्ट ओफिसर भरती के लिए आविदन ही तो उमिद्वारों की रिक्तियों से संबंधित विभाग में यूजी पीजे स्तर की प्रोफेशनल डिग्री पदों के अनुसार अलग-अलग प्राप्त किया होना चाहिए साथ उमिद्वारों की आईउ एक नमबर 2023 को नियुनतम 27 वर्स और अधिकतम 35 वर्स होनी चाहिए इसे जोड़ी अधिक जानकारी हासल करने के लिए एक बार जारी के गर सूशना को जरूर देख ले फेस्टिफ सीजन में ऑनलाइन फ्रोट से बचे तेवहारों की शिर्वात हो चुकी है और इसी के साथ साथ साइबर अपड़ादी भी हरकतों में आ गए है बता दे कि आर्थी कपड़ा दिकाई के दोरा आईपी आरडी पर एक पोस्ट शेर करी या जानकारी दी गई है कि फेस्टिफ सीजन में ऑनलाइन फ्रोट से बचे क्योंकि तेवहारों की मौके पर लुभावनी ओफर्स, स्कीम, सेल का प्रलूबन देने वाले कई ठग गिरो सक्रिय होते हैं साइबर जाल साजो द्वारा वाट्सेप, SMS, मेल पर संदिक्द लिंक भीज़े जाते हैं साइबर ठग बड़ी कम्पनियों के मिलती जुलती फरजी वेबसाइट बनाकर लोगों को फ्रोड का सिकार बनाते हैं ओनलाइन खरिदारी करते समय अपने क्रेडिट और डेविट कार को गोपनी जानकारी को सेव ना करे WhatsApp, SMS, मेल पर प्राप्त लिंक खोलने से पहरे आधिकारी के लिंक स्कैनर का इस्तमाल करे स्ट्टी, PS, कोलम, स्लैस, स्लैस, डोमेन एक्स्टेंशन के साथ खुलने वाली वेबसाइट सुरक्षित होती है आफ़र से संबंद जानकारी कंपनी के अधिकारी का सोशल मीडिया या वेबसाइट पर जरूर चक करे किसी भी कंपनी की एप डाउनलोड करने से पहले उसकी सत्यता की जाच कर ले बता दे कि फेक आप के जरिये साइबर ठग लोगों को अपना शिकार बनाते हैं ऐसे में साइबर अपराद से संबंद किसी भी शिकायत के लिए हेल्प लाइन नंबर 193 शुने पर संपर्ख करे या साइबर क्राइम.gov.in पर विजिट कर साइबर अपराद से संबंद इस्तिकायत दर्च करा सकते हैं बिहारी बहुतरे स्पेशल में आज हम बात करेंगे इंदू सुनाली के बारे में इंदू सुनाली का जन्म आजी के दिन उनिस्ति में हुआ था ये एक भारतिय फिल्म पार्सम गाईका है जन्हें बोजपुरी के आइटम गीतों में गाने के लिए जाना जाता है उन्होंने 300 भोजपुरी फिल्मों और 50 संगीत वीडियो एल्बमों के लिए गाना गया है गायन की विदनती लता मंगेशकर की एक बहुत बड़ी प्रसंसक है सुनाली एक्ट्रोनिक और नए युके जज फ्यूजन उन्मक संगित समारोह में एक कलाकार है 2016 में सुनाली ने संगीत निर्देशक दामोदर राओ के साथ एकल भक्ती एल्बम स्वरांचल रिकॉर्ड की जो संगीत कमपनी साई रिकॉर्ड के तहत रिलीज हुई थी उन्हें गायन के कारण कई भाशाओं का ग्यान प्राप्थ हुआ जिसके चलते उन्होंने हिंदी भोजपुडी बांगला इत्यादी भाशाओं में गायन किया उन्होंने 500 से अधिक भोजपुडी गीतों को गाया है Megafood Event World Food India 2013 में बिहार को मिला प्रथम परुसकार 3 नवंबर से 5 नवंबर तक दिली के प्रगती मैदान में आयउजित तीन दिवस ये Megafood Event World Food India 2013 के समापन समाडों में राजियों की श्रेनी में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए बिहार को प्रथम पुरुसकार दिया गया है बता देक्स बात की जानकारी IPRD पर पोस्ट शेयर कर दी गई है जिसमें बताया गया है कि World Food India 2023 के समापन समाडों की मुख्य अतिती महा महीम राश्रपती द्रौपदी मुर्मो के द्वारा बिहार को यह सम्मान दिया गया है महिस पुरुसकार को लेकर उद्योग विवा के अपर मुख्य सचीफ संदी पौनरी के द्वारा लिखा गया है कि भारत मंडपंग नई दिली में पिहार सरकार के ओर से भारत के मारणी राश्रपती से PMFME में प्रदर्शन के लिए उत्कृष्ट प्रदर्शन पुरुसकार प्राप्त करना सौभागे की बात थी अपराप्त क्लिनिक सामिल हैं लेकिन अब सरकार के ओर से इसको विस्तार करने की योजना बनाई गई है यानि कि अब इस योजना को राज्य के सभी अर्तस जिलों में प्रभावी बनाया जाएगा इसके दिली नीजी सहस्थानों से संपर्क किया जा रहा है है से मिया उमीद की जा रही है कि साल दिसंबर के अंध तक इस योजना को प्रभावी कर दिया जाएगा पता अधिक एक आकरी के नुसार राज्य में प्रतिवर्स पास दसमलों आठ लाग मैलाई गर्भपात करवाती है वही इस योजना के तहत अगस 2023 तक एक दसमलों आठ 88,000,000 से अधिक सुरक्षित गर्भपात करवाते हैं व्यदानस भावा में आज पेश होगी जातीयय गंणा सर्वे रिपोर्ट आज यारी की 7 नवंबर को बिहार विधानस भा के शी चानकारी मीद शार्वे की रिपोर्ट पेश की जाएगा इस बात की जानकारी बीते दिन भी कहा था कि विस्तृत रिपोर्ट हम सदन में रखेंगे तो इस रिपोर्ट को हम लोग सदन में रखने जा रहे हैं। बता दी कि बीते 72 घंटे में यह दूसरी बार रहा जब भुकम के जटके महसूस किये गए हो। भी रिक्टर स्केल पर सुक्रवार रात को आई भुकम के तिवरता 6.4 जिससे कि नेपाल में कई लोगों की जान चली गए थी तो वहीं कई लोग घायल भी हो गये थे। बिहार में इंटर्मीडियेट सत्र 2023 पच्चिस में एड्मिर्शन लेने का अंतिम मौका। द्रसल बिहार विद्याले परिच्चा समीती के द्वारा इंटर्मीडियेट सत्र 2023 पच्चिस में ओन स्पोर्ट नामांकर लेने के लिए 10 नमबर तक का मौका दिया गया है। बिहार विद्याले परिच्चा समीती के पोटल पर अपना आविदन कर सकते हैं। और ने उठाया बड़ा कदब। अगर बताये कि दो हेट्यर में मलचिंग करवाने के लिए 32,000 रुपे की लागत होती है। तो इसका 50 प्रतीशत अनुदान सरकार की ओर से दिया जाएगा। सूबे के 65 प्रतीशत स्कूल सुरक्षित सनिवार से दूर। सूबे की हर स्कूल को सुरक्षित सनिवार का आयोजन करना है लेकिन अभी भी राजि में 65 प्रतीशत स्कूल ऐसे हैं जिनके दौरा सुरक्षित सनिवार का आयोजन नहीं करवाया जा रहां। और नहीं इन स्कूलों में अब तक आप दा प्रबंधन समीती का गठन किया गया है और नहीं सुरक्षत सनिवार का डेटा इस सिछा को उस पर अपलोड किया जा रहा है। अंकारी दी गई है कि साल भर में 97 तरह की आपदा संबंधित गतिवी धियां करवाई जाये ताकि छात्रों के अंदर आपदा को लेकर जाग रुकता है। जाती है यह किला दुर्गावधी नदी के ततपर सित है इस नर्किले का निर्मान 1540 से 1545 के बीच समरार शेर्षा सुरी ने करवाया था। कुल्वी स्ताबदी में इस किले को भुड़कुडा किला के नाम से भी जाना जाता था। किला खड़वार सासको द्वारा बनाया था और बाद में 1530 में शेर्षा सुरी ने उस पर कपजा कर लिया था। किले के मुख्य प्रवेश द्वार पर मूल रूप से आठ छोटे गुंबत थे लेकिन अब केवल पांच हैं मुख्य प्रवेश द्वार से एक किलो मीटर दूर एक जील है जिसे रानी पोकरा रानी का ताला अब कहा जाता है और बगल की पहारी पर एक भुमी गत किला है। उत्तर में घाटिया, पहारिया, हरियारी और दुर्गावती जला से पडियोशना का सुरुमें दृष्ट दिखाई परता है या घाटी की अनुपम्ग छटा है। जवाब लेकर आने वाला है जिसका जवाब सभी दर्शक जाना चाहते हैं। जवाब सवाल क्या जौनपुर से मरजापुर चलाएंगे कालिन भाईया तो गुड्डू भाईया का क्या होगा। आटवा सवाल गुड्डू भाईया की बहन का क्या होगा जो होस्टल में पढ़ रही है। और दसवा और अंतिम सवाल क्या तीसरे सीजन में दद्दा त्यागी का रोल एहन होगा। डायल 112 सेवा के उपलब्धियों की ADG मुख्याले ने दी जानकारी। बीते दिन ADG J.S. गंगवार के द्वारा अपात कालीन प्रतिक्रिया सहायता प्रणाली के तहर डायल 112 को लेकर जानकारी देते वे बताया गया कि 6 जुलाई 2022 को मुख्य मंत्रे नितीश कुमार के द्वारा इसे हरी जंडे दिखाने के बाद से अब तक इसकी मदस्ते कुल 4,50,000 शिकायते सुनी गई हैं। वहीं एक महिने में कॉल दर्ज होनी की संख्या 26,114 है जिसमें से 842 पर मामला दर्ज किया गया है। ADG के द्वारा जानकारी देते वें बताया गया कि पहले किया पेक्चा जुलाई 2023 में औसत रिस्पॉंड टाइम घटकर 21,48 सेकेंड हो गया है जबकि दर्ज कॉल की संख्या बरकर 3558 हो गई है। उन्होंने कहा कि कॉल रिस्पॉंड की संख्या में इसलिए बढ़ोतरी हुई है क्योंकि इस पर लगातार मॉनिटरिंग और कारवाई की जा रही। अगर हम कॉंसर्ट के टाइमिंग की बात करें तो इसके शुरुबाद साम 6 बजे से होगी जो की रात 10 बजे तक चलेगी वहीं लोगों के एंट्री के लिए गेर दो पहर 2 बजे से खोल दिये जाएंगे। दिवाली से पहले राज्य के कई जिलों में तापमान गिरा। दिवाली से पहले राज्य में तापमान में गिरावट आने शुरू हो गई है मौसम विज्ञान केंदर पतना के पुरवानुमान के अनुसार आने वाले दिनों में तापमान में और गिरावट दर्ज की जाएगी। मौसम विज्ञान केंदर पतना के वरिष्ट वैग्यानिक आशीश कुमार ने बताया है कि अगले पांच दिनों के दौरान राज्य के उद्धर पश्यम और दक्षिन पश्यम भागों के जिलों के नियुनतम तापमान में दो से तीन दिग्री की गिरावट दर्ज की जाए मौसम विज्ञानिक अनुसार राज्य में पच्छुआ और पच्छुआ हवा का प्रवा सता से 5.8 किलो मीटर उपर बना हुआ है इसे वज़े से राज्य का मौसम आमतोर पर सुस्क बना रहेगा लेकिन सुभा के समय राज्य के अधिकांस भागों में धुन्द च्छाई रहने का पुडवान मान है साथ हिमाले के तरहटी और राजी के पक्ष्मी जिलों में सुभा के समय हल्की स्तर का कुवासा च्छाई रहने का संभावना है कुट्टे के काटने पर अब 5 नहीं इतने इंजक्शन लगेंगे विहार में स्वास्त विभाग के द्वारा एंटी रेवीज नीती में बदलावकर एक नई गाइडलाइन जारी की गई है जिसके तहर पहले जहां कुट्टे के काटने पर सरकारी एस्पतालों में 5 सुई लगते थे वहीं अब केवल 3 सुई लगेंगे जो कि कुट्टे के काटने की पहले दिन 14 दिन और 28 दिन पर दी जाएगी बता दे कि सुई का डोज 5 से 3 होने पर भी बिमारी के इलाज पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा हलाकि मरीज के जखन के नुसार डॉक्टर के द्वारा तीन सुई से 5 सुई किया जा सकता है मालम हो कि कुट्टे के काटने पर एंटी डिवीज टी का लगवाना एक मात पर उपाय है अगर जानकारी के लिवेज एक वार संक्रमन है जो मुख्य रूप से संक्रम जानवर के काटने से पैलता है ऐसे में अगर इसका सही समय पर इलाज नहीं किया जाता है तो यह हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंदर पहुँच जाता है और उसे प्रभावित करता है और फिर मस्तस्क में तिब्र सूजन पैदा करता है जिस इंसान जल्दी कुमा में चले जाते हैं और उनकी मौत हो चाहिए जिसके तहत सबसे पहले तालाब में मचलियों के लिए पूर काहर का प्रियोग कुल मचलियों के सरी के भार के 1.8-2 प्रतीशत से जादा ना करे तालाब के पान की गुनवत्ता बनाए रखने के लिए 400-500 ग्राम प्रती एकर की दर से मृदा प्रोबायोटिक्स अत तवा 10-15 किलोग्राम प्रती एकर की दर्स जीओ लाइट का प्रियोग नमयुक्त बालू या मिट्टी में मिलाकर कर इतालाब में जलिये खड़ पतवार होने पर आसायनी कुरबरत के था सिंगर सूपर पासफिट का प्रियोग न करे पंगेसियस मचलियों वारी तालाब से या एवं 6-8 फीट पानी का स्तर होने के बाद उपर से एक निकासी का पाइप लगा देना चाहिए इसके लावा इन मचलियों वाली तालाब में तैयार मचलि के निकासी का काड़े 3-4 दिनों के अंदर लगातार कर लेना चाहिए क्योंकि बची हुई मचलियों को छोड़न से उनके मरने की संभावना बढ़ जाती है भुकम प्रभावित नेपाल को नौवी बटालियन NDRF ने भेजी राहत सामगरी बीते दिनों नेपाल में आए भुकम से वहां कई लोगों की जान चली गए तो वहीं कई लोग घायल भी हो गया इसके साथ ही इस भुकम पे जान माल का भी काफी नुकसान हुआ है इसको लेकर एक तरफ जहां भारत सरकार की ओर से नेपाल की शाहिता के लिए राहत सामगरी भीजी गई है ठीक उसी तरफ अभिहार की राजधानी पटना जले के बीटा के सिकंद पूर सित नौवी बटालियन एंडी आरफ मुक्याले की कमांडेंट सुनिल कुमार सिंग के दौरा छे टन राहत सामगरी विवेन ट्रकों के जरी ये हरी जंडी दिखाकर नेपाल के लिए रवाना किया ग जिसमें तमाम धरुरत की चीजे मौजूद हैं जब परसितियां आपके अनुकूल ना हो तो घबराहाट होती ही है और आज इस सिती में नितीश कुमार है वही घबराहाट का नतीजा है अगर मैं विदवान हूँ तो मैं मुर्ख नहीं हो सकता अगर मुझे में कोई ग्यान ना होता तो दो साल तक आपने मुझे अपना एड सारे गुझराती ठग वाले बयान पर विहार के उप मुख्यमंत तेश्वी यादब को सुप्रीम कोट से बड़ी राहत मिल गई है दरसल कोट की ओर से तेश्वी यादब की याचिका पर सुनवाई करते वे इस मामले पर एहमदाबाद कोट में सुनवाई पर रोक लगा द मानहानी केस को ट्रांसफर करने की मांग करते वे सुप्रीम कोट को रुख किया गया है और इस पर 6 नमबर को सुनवाई हो गया आपकी जानकारी के बता दे कि वर्स 2023 के मार्च महिने में तेश्वी यादब के दौरा मीडिया से बाचित करते वे कहा गया था कि केवल गुझ चिराग पासवान आठ नमबर को बिहार के मुख्यमंतरे नितीश कुमार के गड़ नारंदा में महारेली करने जा रहे हैं लोग जल्शक्ती पार्टी रामविलास के संसदी अबोड के जिलाध्यक्ष रजनीश कुमार सिंग और पार्टी के जिलाध्यक्ष सतिंद्र मुकुट के द्वारा एक प्रेस कॉन्फिस कर दी गई है उन्होंने बताए कि 8 नमबर को होने वाली रैली को लिक अच्राग पा 2023 का 38 मुकाबला बांगलादेश और श्रिलंका के बीच खेला गया लेकिन बता दे किस मैच में विश्यकप का एक पर रिकॉर्ड बन गया है दरसल बीते दिन हुए स्मैच में किसी भी एक विश्यकप में सबसे आदा छक्के का रिकॉर्ड बनाये गया है और इसी के साथ वर बिश्यकप में सबसे आदा छक्के जिस खिलारी के बल्ले से निकले हैं वो है भारतीय टीम के कप्तान रोहत सर्मा जिनके दौर आठ मैच खेलते वे 22 शक्के लगाए गया है भारत के दियास में आज की तारीक है कई कार्णों सदर्च मुगल सल्तरनत के अंतिम शासक बाहदूर शाद वित्य की 1862 में रंगून में मौत हुई बंकिम चंदर चिट्वपाध ध्याई ने अठासो चेहतर में बंगाल के कांतल पाड़ा नाम गाउं में वंदे मातरम गीत की रचना की थी भारत और आसिया विज्ञान और प्रोदुगी के विकास के लिए एक फंड बनाने पर 2006 में सहमत हुए बिहार के जंता दल के लोग सभा स्थाश्यों ने 2008 में अपने पत से स्थिफादिया कश्मीर के प्रसिद कवी रहमान राही को 2008 में ग्यान पीर पुरुसकार प्रदान किया गया प्रसिद राजनित अग्या कारी करता पंडित विश्वंभर नात का जन्म 832 में हुए अंग्रेजों खिलाफ लड़ने वाले महान प्रांती कारी विपिन चंदरपाल का जन्म 889 को हुए था रग्यानिक चंदरसेखर वेंकर्ट रामन का जन्म 888 को हुए था प्रमुक्रिशक नीतरथ सांसद एंजी रंगा का जन्म 900 को हुए था प्रसिद भारतिय कवी एवं साहितिकार चंदरकांत देवताली का जन्म 1936 में हुए था दक्षिन भारतिय फिल्मों के सूपर स्टार भारतिय अभिनेता कमल हसन का जन्म 1924 को हुए था मुगल सामराजी के अंतिम बादशा बादु शाह जफर काठा 62 में निधन हुए भारत के प्रसुधर राजनतग्या समाजिक काड़े करता और देश भक्त अश्विनी कुमारदत का निधन 1923 में हुए भारत के एक प्रमुक चिकसक और देश सेवक जीवराज मेता का निधन में निधन हुआ आज के दिन को सिसु सुरक्षा दिवस, महान, ऑक्टूबर, कुरांते दिवस और कैंसर, जागरुटा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है बारल खर में आज हम बात करेंगे के वाईसी निलंबन के बारे में सोचल मीडिया पर कहीं सूचना बारल होती है लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे के वाइसी निलंबन के बारे में दरसल P.I.B. ने अपने ट्वीट में लिखा है कि लोगों को B.S.N.L. से ये दावा करते वे नोटस मिले हैं कि टेलीकॉम डेगॉलेटरी ओफ इंडिया के द्वारा ग्राहा का के वाइसी निलंबित कर द साथ कहीं बार ऐसा होता है कि वाटसेप पर हमें अंजान नंबर से कॉल या वीडियो कॉल आते हैं जिससे हम काफी परिशान हो जाते हैं लेकिन अगर आप इन अंचाही कॉल को रोखना चाहते हैं तो यहां खबर आपके लिए बता दें इस परिशानी से चिटकारा पाने क अगरी हम आपको दो तरीका बताने वाने हैं इसके लिए आपको कुछ स्टेफ्स फॉलो करने होंगे तो पहले तरीके के अंतरगत आप अपने वाटसेप अकाउंट को ओपन करे और अंजान चैट पर क्लिक करे राइट साइड में टैप करने पर तीन डॉट के निशान दि करें अब लॉग कंफॉर्म पर टैप करें हम प्रते दिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसे जवाब बताएं जो कि बीपेसी पिहार पुलिस तरोगा समीत एससी जैसे अने प्रतियों की परिक्षाव में काम आएंगे सवाल इतिहास पिहार स्पेशल विग्यान करे करना सहयुत्तर दिया क्रिपा करके यह हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं हमारा पहला सवाल है हाली में पिधान मंत्री निरंद्र मोधी ने कहां वर्ल्ट पूड इंडिया प्रदर्शनी का उद घाटन किया है ऑप्शनी पटना ऑप्शनी पेंगलोडू अप्शनी नई अगला सवाल हाली में केंद्रे विट मंत्रे निर्मला सिद्या रमन ने किस देश के त्रिको माली में स्टीट पैंक ऑफ इंडिया की शाखा का उद घाटन किया है ऑप्शनी स्रिलंका ऑप्शनी चीन ऑप्शनी नेपाल ऑप्शनी भुटान इसका सयुतर है ऑप्शनी स्रिलंका अगला सवाल हाली में ईई एसल ने कहां राश्ट्रिय कुसल पाक कला कारी करम शुड़ू किया है ऑप्शनी जैपुर ऑप्शनी बेंगलोडू ऑप्शनी नई दली ऑप्शनी मुंबई इसका सयुतर है ऑपस्ससी नई दली अगला सवाल 2014 की जन गणना के उसर बिहार में शेहरी जनसंख्या का क्या प्रतीशत है ऑप्शनी 8.9 प्रतीशत ऑप्शनी 10.4 6 मुंबई जो इसका साही उत्तर है ऑप्शन भी 10.47 प्रतीशत अगला सवार शेर्षा सुरी का मगभड़ा विहार में कहा है ऑप्शन ने पटना ऑप्शन भी भागलपुर अप्शन दी शासराम इसका साही ρो तरहा option d sasa rama पीते दिन हमारे दर पूछीए सवाल का आप लोगों में से महँने और नफंटごा पूछाउग हमें हमारी comment section बॉक्स मैं लिध कर दिया था uh जिनने हमारे दर पूछी का सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है इसके साथ ही पढ़ते हैं आज के सवाल की उराज का सवाल है आपके छेतर में ठंड महसूस होना शुड़ हुआ है या नहीं अपना जवाब हमें अमारी कॉमेंट सेक्शन में लिकार जरूर बताए आज के लिए इतना ही बिहार के त्माम खबरों के साथ बने रहने के देखते रहें बिहारी नियूज और साथ ही अगर आप यूटूब से देख रहे हैं चानल को सब्सक्काइब करना और अगर आप फे पेस्बूस से देख रहे हैं तो पेस को फॉलो करना ना भूले थन्यवाद